दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपकी और मेरे चैनल Tech with Krishmijn दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि YouTube की तरफ से मुझे पहली पेमेंट कितनी मिली है तो दोस्तो वीडियो होने वाली है काफी exciting एंट तक बने रहेगा तो चलिए करते हैं वीडियो का आज शुबारंब दोस्तो YouTube एक ऐसा प्लाटफॉर्म है जिसमें मैं 2017 से आना चाहता था जिया दोस्तो ये चैनल मैंने 2017 में क्रियेट किया था पर दोस्तो इस चैनल में मैंने वीडियो यानि जो पहली वीडियो है वो जैनवरी 2020 में डाली थी अगर मैं आपको अपनी exact date बताऊं तो 21 जैनवरी 2020 को मैंने अपनी पहली वीडियो अपलोड की थी क्योंकि दोस्तो उस टाइम यानि 2017 में मुझे कही ना कही लगता था कि मैं अभी YouTube चैनल के लिए तयार नहीं हूँ और पहले मुझे tech related थोड़ी knowledge ले लेनी चाहिए इसके बाद ही मुझे अपना चैनल शुरू करना चाहिए तो दोस्तो फाइनली मैंने जैनुवरी 2020 यानि इसी साल लगबग 7-8 महिने पहले अपना चैनल शुरू किया और दोस्तो उस टाइम जब मैंने ये देखा कि भईया 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का watch time मुझे complete करना है तभी मैं YouTube से पैसा कमा सकूँगा तो दोस्तो वहां मैं काफी ज़ादा हैरान हो गया और काफी ज़ादा परिशान भी हो गया क्योंकि मुझे लगता था कि 1000 सब्सक्राइबर तो बहुत ज़ादा है 4000 घंटे का watch time भी बहुत ज़ादा है मुझे लगता था कि या क्या मैं एक साल में भी एक हजार सब्सक्राइबर कम्प्लीट कर पाऊंगा पर दोस्तो आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया इतना सपोर्ट दिया कि सिर्फ तीन से चार महीने में ही मेरे चैनल पे एक हजार सब्सक्राइबर भी हो गया और मेरा चैनल मॉनिटाइज भी हो गया क्योंकि दोस्तो यूट्यूब पे अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपना चैनल मॉनिटाइज करना बहुत ज़रूरी है मतलब आपके चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वाच टाइम कम्पलीट होना बहुत ज़रूरी है अब दोस्तो जब regular वीडियो जालके और काफी ज़ादा मेहनत करके जब मैंने अपने चैनल पे monetization इनेबल कर ली तब जाके मुझे लगा कि हाँ अब मुझे अपनी महनत का फल मिलेगा और अब मैं अपनी वीडियो के थूरू YouTube से पैसा कमा सकूँगा और दोस्तो इसके बाद मैं सिर्फ यही वेट करता था कि कब मेरे AdSense में 100 डॉलर कम्पलीट होंगे जिससे मैं अपनी पेमेंट को YouTube से अपने बैंक अकाउन में ट्रांसफर कर पाऊंगा जा दोस्तो आपको अपने AdSense में 100 डॉलर चाहिए होते हैं तब ही आप अपने AdSense से अपने YouTube में पैसा ट्रांसफर कर पाएंगे अब दोस्तो धीरे-धीरे regular videos अपलोड करने के बाद और quality videos अपलोड करने के बाद जब channel धीरे-धीरे grow होने लगा तो channel की earning भी धीरे-धीरे grow होने लगी और दोस्तो देखते ही देखते मेरे जो YouTube की earning है वो 100 डॉलर से उपर गई और finally मेरे AdSense की earning इतनी हो गई कि मैं YouTube का पैसा अपने bank account में transfer कर सकूँ और यही reason है कि finally वो दिन आ गया है जब मुझे Google AdSense से mail आ गया कि आपकी जो payment है वो release कर दी गई है और payment release करने के एक दो दिन बाद वो payment मेरे bank account में transfer कर दी गई अब दोस्तों अगर आप जानना चाहते है कि मेरी YouTube की earning कितनी आई है तो इसके लिए आपको मेरी Instagram ID पर जाना पड़ेगा मेरी Instagram ID आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते है Tech with Krish वहाँ पर जाके दोस्तों मैंने story में डाला हुआ है कि मेरी exact earning कितनी हुई है साथ ही साथ दोस्तों मैंने milestone के नाम से highlight बनाई है वहाँ पर भी आप मेरी YouTube की पहली earning देख सकते है दोस्तों InShot कहने का मतलब बस यही है कि जब मैंने अपना YouTube का channel 7-8 महिने पहले शुरू किया था तो उस time में मुझे यही लगता था कि यार 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का watch time कम्पलीट करना काफी मुश्किल है पर दोस्तों देखते ही देखते ना सिर्फ monetization enable हुई पर दोस्तों एक साल क्या सिर्फ 7-8 महिने में ही मेरी पहली earning आ गई है add then दोस्तों मैं सिर्फ यही काऊंगा कि अगर आप मेहनत करते हैं तो life में आप कोई भी goal achieve कर सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही आशा करता हूँ वीडियो आपको आई हो पसंद अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनलन को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा तो अब लोगा आप से इजाज़त मिलूगा कल फिर एक नई वीडियो एक नई अपडेट के साथ तो चलता हूँ जयाहिंद और वन्धे मात्रम